हेलो दोस्तों आज की वीडियो में आपको पताऊंगा कि आप स्पोकन टुटोरियल के किसी भी कोर्स को कैसे रेजिस्टर कर सकते हैं तो simply आपको यहाँ पर software training पर आ जाना है और यहाँ पर training के section पर नीचे individual learning workshop होगा उस पर आपको चले जाना है तो आप इस page पर आ जाओगे यहाँ पर आपको different courses में जाएंगे जिस भी course में आपको register करना है तो आप कर सकते हो तो मानलो मैं को C & C++ में register करना है तो मैं यहाँ पर register now पर click करूंगा तो यहाँ पर मेरे पास registration form जो है ओपन हो जाएगी यहाँ पर full name, email id, phone number, gender, state यह details जो आपको fill करनी है college school जिस भी college school में आप study करते हो और फॉस जो भी अपने course लिया है वह अपने आप यहाँ पर आ जाएगा C & C++ language, language आपको choose करने पड़ेगी जिस भी language में आपको यह course जो है study करनी है यहाँ पर आपको amount दी होगी course की तो यहाँ पर उपर देख सकते हो यहाँ पर कुछ important dates है start date & end date 20 July जो है start date है 8 August जो है यह last date है इस course की तो event organizer जो है जहरा सेख है है इनकी email id दी हुई है और इनका contact number दिया हुए आपको कोई भी information देनी हो यह course के regarding तो आप इनसे contact कर सकते हैं more details के लिए contact details यहाँ पर click करोगी तो यह आपको यह open हो जाएगा तो यहाँ पर state by जो है उनका contact उनसे contact कर सकते हो आप मालूम है पंजाब से हूँ तो पंजाब से तन्वीर सिंग है और उनकी email id दी हुई है और contact number दिया हुए यहाँ से आप उनसे contact कर सकते हो किसी भी कोई भी information लेनी हो course के regarding तो आप ले सकते हो तो वापस आजाते हम registration form में यहाँ पर जैसी आप तो make payment करोगे और यह detail जो अपनी fill कर दोगे तो आपका जो registration है successful हो जाएगा तो एक वीडियो मैंने और बनाई हुई है how to download certificate in spoken tutorial spoken tutorial में अपने certificate कैसे download कर सकते हैं वो वीडियो नहीं देखिया तो आप देख लेना तो चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर लेना मिलते हैं next video में thank you कर दो कर दो